Hello friends, welcome to my channel. मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं। सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए जुड़े हमारे साथ। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप हमसे जानकारी या कोई भी कॉन्टैक्ट्स करने के लिए मेल आईडी है हमारा अबाउट सेक्शन में, वहां से भी आप जाके चेक कर सकते हैं। आइए आज हम बात करने जा रहे हैं SSC MTS में हवलदार के रिलेटेड। काफ़ी मैं कमेंट्स जब भी पढ़ता हूं तो बहुत लोगों में शिकायत होती है कि हवलदार को लेकर कुछ अपडेट नहीं आता है, क्या है नहीं है, कुछ पता नहीं चल पाता है कि उसमें हो क्या रहा है, क्या चीज़ें चल रही है। तो फाइनली कुछ कुछ अपडेट्स देखिए आ रहे हैं। देखिए जो भी कुछ अपडेट्स आएगा वो आप लोग के ही माध्यम से आएगा, उसी हिसाब से हम कुछ अपडेट दे पाएंगे। मैं बार बार कहता हूं कि जो लोग टेलीग्राम चैनल पर जुड़े हैं या कहीं से आके आप जुड़ते हैं तो जो भी कोई अपडेट होता है तो आप प्लीज़ वहां पर शेयर कीजिए, ताकि उस अपडेट्स को हम बाकी लोग के साथ उसको हम शेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल पर जुड़िएगा जरूर, उसका लिंक हम डेफिनेटली डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। और हवलदार का जो है कि बहुत लोग पूछे थे प्रोसेस वगैरह, तो प्रोसेस हमने बताया था इसे लास्ट हमारा एक वीडियो है उसमें हवलदार के रिलेटेड हमने कुछ वीडियो बनाया, आप चाहे तो उसको ऊपर देख सकते हैं। तो आ, कुछ जो बेसिक इंफॉर्मेशंस थी, बेसिक चीज़ें हमने बताई थी प्रोसेस के बारे में और बाकी ज्वाइनिंग वगैरह के बारे में। लेकिन उसके बाद डिटेल्स में कुछ अभी तक नहीं आया है कि मतलब क्या इसका आगे होना है या नहीं होना है। लेकिन इससे पहले अगर बात करें तो कर्नाटका, केरला कर्नाटका रीजन में एमटीएस का नॉमिनेशन स्टेटस पहला वो रीजन था जिसने दिया था कि आपके जितने भी डोजियर्स हैं उनको उन्होंने कंसर्न डिपार्टमेंट को भेज दिया था। ठीक है, लेकिन उसके बाद मुझे कहीं से ये सुनने के लिए नहीं मिला कि कहीं से ज्वाइनिंग के लिए या वेरिफिकेशन के लिए कुछ कॉल आया है, कहीं से मुझे ऐसा सुनने के लिए नहीं मिला। हो सकता है कि अभी उसमें नहीं कोई अपडेट होगा, हो सकता है अभी कुछ डिपार्टमेंट की तरफ से नहीं आया होगा तो जानकारी नहीं मिली होगी, हो सकता है। लेकिन कुछ अगर अपडेट आता है तो हम जरूर आप लोगों को इस संदर्भ में जरूर बताएंगे कि इसमें क्या होना है नहीं होना है। ठीक है, और बाकी दो तीन रीजन अभी भी जो है कि एलोकेशन नहीं हुआ है, जिसमें कि आपका नॉर्दर्न रीजन दिल्ली रीजन है, इलाहाबाद सीआर रीजन है और एनईआर और एनडब्ल्यूआर, ये चार रीजन मेरे हिसाब से अब बच गए हैं जिनका एलोकेशन अभी तक नहीं आया है और पता नहीं क्यों नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ, एक और बात है कि एनआर से बहुत ज़्यादा जगह से अब जो है कि ज्वाइनिंग रिलेटेड न्यूज़ सुनने मिले हैं। मतलब बहुत सारे लोगों को अभी को पता भी नहीं हो कि लोकेशन क्या हो रहा है और सीधे जो है कि उनको ज्वाइनिंग आ गया। मैंने लास्ट वीडियो बताया था जिसमें कि मिनिस्ट्री ऑफ मिनिस्ट्री, कौन सा मिनिस्ट्री था ठीक से याद नहीं आ रहा है, उसका जो है कि हमने वीडियो बनाया है, वो डायरेक्ट जो कैंडिडेट के पास पहुँचा है, वो भी आप चाहे तो देख सकते हैं, उस पर उसका लिंक आपको ऊपर में आ रहा होगा तो आप उसको भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज जो स्टेटस हम दिखाने जा रहे हैं आपको, ये हवलदार का है। यहाँ देख लीजिए MPR Region से आया है, मध्य प्रदेश रीजन से, और इस रीजन में मुझे जहां तक पता है ज्वाइनिंग भी आ, होनी शुरू हो गई है, ठीक है। मुझे लग रहा है कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से कुछ प्रोसेस इसमें इस इस रीजन में हुआ है, ऐसा कुछ टेलीग्राम पर डिस्कस लोग कर रहे थे जहां से मैंने देखा। और अब फाइनली एक तारीख है, आज देख सकते हैं एक तारीख को इन्होंने जो है कि अपना सारा कुछ दे दिया। 28 तारीख को उन्होंने एमटीएस के लिए नामांकन स्टेटस दिया था, जिसके बारे में उनको बता दिया था, और आज ही इन्होंने हवलदार के लिए नामांकन स्थिति यानी आपका नॉमिनेशन स्टेटस दे दिया है। तो चलिए आपको दिखा देते हैं क्या कैसे क्या है। मल्टीटास्किंग स्टाफ की भर्ती परीक्षा 2021 से हवलदार जीएसटी, हवलदार कस्टम्स एवं हवलदार निदेशालय डायरेक्टरेट, ये तीन ही इस बार जो है कि हवलदार के लिए आया है, जिसमें कि जीएसटी से एक हवलदार का है पोस्ट ज्वाइनिंग होनी है, एक कस्टम्स में है और एक हवलदार का जो है कि डायरेक्टरेट में एचडीआई करके आता है डायरेक्टरेट में, वो तीन पर है। इसमें पद में नियुक्ति के लिए उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के डोजियर यूजर डिपार्टमेंट को इस पते पर भेज दिया गया है, ठीक है। इस, इसका है Shri Ranjan Kumar Jha, deputy secretary department of revenue, CBIC building, ये आर के पुरम न्यू दिल्ली, इस पते पर जो है कि सभी का भेज दिया गया। अब बहुत सारे लोग पूछेंगे कि इस पते पर भेजने का क्या मतलब। एक्चुअली कहने का मतलब है कि इनका जो सब प्रोसेस होना है वो हेडक्वार्टर से होना है। अब यहाँ पर सवाल है स्टेटस तो नॉमिनेशन स्टेटस तो आपको MPR Region से है, मध्य प्रदेश रीजन से, लेकिन इसको दिल्ली के एड्रेस पर क्यों? क्योंकि दिल्ली के एड्रेस भेजने का मतलब इसका हेड ऑफिस हो गया आपका, हो सकता है वहीं से इसकी प्रोसेस हो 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 सकता है मे बी, इसीलिए इसको यहाँ भेजा गया। और कब कब भेजा गया वो देख लीजिए, ये छह चार दो हजार तेईस, यानी कि लगभग लगभग ये बीस पच्चीस दिन पहले ही भेज दिया है, और अब जाके इन्होंने जो है कि स्टेटस दिया है। अजीब हालत है, एटलीस्ट एक वीक में भी स्टेटस देना चाहिए, लेकिन बताइए छह चार को स्टेटस, छह चार को ये नॉमिनेशन हुआ है और उसका जो है कि एक मई को, एक मई को ये बता रहे हैं। चलिए खैर कोई नहीं, ये रोल नंबर है, सीरियल है, नेम हो गया, कैटेगरी है, ये इनका रैंक है, ये category serial rank selection rank है, और इनको एलोकेटेड स्टेट कौन सा एलोकेटेड हुआ है ये देखिए, ये सारा स्टेट का लोकेशन है, और उनको कौन सा पोस्ट एलोकेट हुआ है ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, और उसका रिजेक्ट हुआ है या प्रोविजनल है इसका स्टेटस भी आप देख सकते हैं।
अब यहाँ पर फिर लोग पूछेंगे एलोकेशन स्टेट ये है, ये है, ये है, तो फिर इसका क्या मतलब? मैंने फिर बताया आपको ये एक्चुअली हेडक्वार्टर है, हेडक्वार्टर के एड्रेस पर हो सकता है भेजा गया हो और बाकी पोस्टिंग वगैरह जो है आपको यहीं पर इसी स्टेट में जो एलोकेट हुआ है वहीं पर होगी, ठीक है। इसमें बहुत कंफ्यूजन पालने की इसमें बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है। और इसके बाद देखिए यहाँ पूरा इसका एलोकेशन यहाँ पर लगभग लगभग आप देख सकते हैं ये हो रहा है, यहाँ पर आपको लगातार दिखेगा, ये कंटिन्यूअसली इसमें है, लगभग इसमें लगभग 133 कैंडिडेट हैं यहाँ पर। ये फर्स्ट जो 6/4 का हुआ है और उसके बाद 13/4 को भी इन्होंने कुछ नॉमिनेशन हुआ है, ये लगभग इसकी संख्या 20, यानी कि टोटल इसमें 150 कैंडिडेट है जिनका कि हवलदार में जो है कि हुआ था, इसका नॉमिनेशन कर दिया गया है, ठीक है। और आप लोग से फिर वही हम कहना चाहेंगे कि आप लोग मेल वगैरह जो दिए हैं वो फ्रिक्वेंटली चेक करते रहिए। आपके आसपास में जो भी पोस्ट पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट उसमें पोस्ट ऑफिस जो भी पोस्टमैन पोस्टेड होंगे उनसे भी आप लोग बात बराबर करते रहिए कि कुछ अपडेट हो तो हमको जल्द से जल्द आप जो है कि इन्फॉर्म कीजिए, ठीक है। इससे आपका कम्युनिकेशन बना रहेगा तो आपके लिए फायदे होगा, क्योंकि कभी-कभी बहुत कम समय मिलता है और उसी समय में आपको वहां पर जो है कि अपीयर होना होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या ज्वाइनिंग प्रोसेस जो भी है उसके लिए। तो आप बना कर बहुत सारे लोग बोले कि ईमेल हमारा खराब हो गया या ईमेल नहीं हुआ, तो देखिए ईमेल रिकवर हो जाता है। आप यूट्यूब पर थोड़ा सा थोड़ा सा दिमाग अगर लगाएंगे, वहां पर थोड़ा सर्च वगैरह करेंगे तो ईमेल रिकवर हो सकता है। आप देखिए टेक्निकल मुझे बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है ईमेल को रिकवर कैसे करना है, लेकिन फिर भी अगर आप मेहनत थोड़ा करेंगे तो आपको ईमेल रिकवर हो जाएगा। तो ईमेल पर ही ज़्यादा कम्युनिकेशन हो रहा है, बाय पोस्ट में भी होता है या हो रहा है, लेकिन ईमेल पर बहुत फास्ट कम्युनिकेशन हो रहा है। तो ईमेल से अपडेट रहिए और जुड़े रहिए अपने तमाम जो भी आपने डिटेल्स दिए हैं, ताकि कोई भी अपडेट हो तो आपको पता चल सके, ठीक है। अब इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक जरूर प्रेस कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। Thanks for watching and best of luck.